नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे इस चैनल Vedic Drishti पर। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, किसी की किस्मत या भाग्य वैसे तो उसके कर्म से ही तय होता है, लेकिन इंसान अपनी गलतियों को किस्मत पर थोपकर उसे सौभाग्य या दुर्भाग्य का नाम दे देता है। अगर कभी आपका सामना बुरे समय या दुर्भाग्य से हो जाए तो ऐसा क्या करें जिससे आपका दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाए। ऐसे वक्त पर आपके पास चाहिए होता है धैर्य, धीरज, सब्र। अक्सर हमारे मेहनत प्रयासों की विफलता हमें कार्य सिद्धि के पद से भटका देती है। हम हार से नहीं हारते, हार के डर से ही हार जाते हैं। नकारात्मक सोच से ही हमारी पराजय होती है, प्रयासों की कमी से ही सफलता हमारे हाथों से निकल जाती है। अनुभव की बात है। निश्चय ही कर लें कि संकट और असफलता के समय हमेशा धैर्य से काम लें। हिम्मत से मुश्किलों का हल निकालने की कोशिश करें। माना कि संकट के समय या हर को सामने देखकर धैर्य रखना उतना आसान नहीं है, लेकिन अपने मनोविश्वास को दृढ़ बनाइए। ऐसी परीक्षा की घड़ी में आपका साथ देते हैं। लोक मान्यताओं पर आधारित पुराने समय से किए जाने वाले कुछ उपाय तो मन की दृढ़ता, विश्वास और श्रद्धा के साथ कुछ उपायों को किया जाए तो निश्चित तौर पर आप जीवन की हर मुश्किलों का सामना करके हर दुख कष्ट से अपना बेड़ा पार करा सकते हैं। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे लौंग और इलायची का प्रयोग करके किए जाने वाले कुछ उपायों के बारे में। सनातन धर्म में लौंग और इलायची को बहुत पवित्र माना गया है। पूजा पाठ, अनुष्ठान आदि चीजों में इनका विशेष महत्व है। लौंग का प्रयोग स्वास्थ्य और स्वाद के लिए फायदेमंद होने के साथ ही ये ज्योतिषीय उपायों में भी कारगर माना गया है। लौंग का प्रयोग पूजा के अलावा मंत्र तंत्र में भी किया जाता है, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। अपने भाग्य को बदलने और इच्छाओं को पूरा करने के लिए आप भी चाहें तो लौंग के प्रचलित उपाय आजमा सकते हैं। लेकिन उपाय बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर दबाइएगा। एक कहावत है कि इलाज से बेहतर है रोकथाम, तो घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करके ऐसी ऊर्जा का घर में प्रवेश ही ना हो, इसके लिए आप लौंग का एक सरल उपाय कर सकते हैं। शनिवार या रविवार की शाम को धूप पात्र में पांच लौंग, तीन कपूर की टिकिया और तीन बड़ी इलायची लेकर उन्हें जला लें।
जब इनमें अग्नि की लपटें उठने लगे तो इसे पूरे घर में घुमाएं। पूरी तरह जल जाने के बाद इसकी राख को शुद्ध जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर छींटे मार दे। इससे घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा का नाश होगा और घर का मुख्य द्वार सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर रहेगा। शुक्र भौतिक सुख, संपन्नता, कला, प्रसिद्धि, समृद्ध जीवन, सौंदर्य, काम, वासना, वैभव आदि का कारक ग्रह है। शुक्र जब मजबूत हो जाए तो व्यक्ति को सुख देता है, ऐश्वर्य देता है, भोग विलास बढ़ाता है, यानी आप लग्जरी लाइफ जिएंगे। ऐशो आराम से आपका जीवन भरा रहेगा। तो कुंडली में शुक्र को मजबूत करने के लिए इलायची का एक आसान सा उपाय आप कर सकते हैं। शुक्रवार मां लक्ष्मी का दिन है। इस दिन हरी इलायची का प्रयोग करने से आपके शुक्र को बल मिलता है। तो यदि आपका शुक्र कमजोर है या खराब असर दे रहा है तो एक पात्र में जल लेकर उसमें दो बड़ी इलायची डालकर उस पानी को आधा होने तक उबालें। फिर इस पानी को अपने नहाने वाले पानी में मिलाकर स्नान करें। नहाते समय पवित्रता का ध्यान रखें और शुक्र के इस मंत्र को बोले। मंत्र है ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा। ये उपाय शुक्र के बुरे असर को दूर करेगा। आपके सभी रोग, शोक, संकटों का निवारण होगा। अगर नौकरी, व्यवसाय में या शिक्षा अर्जित करने में सफलता नहीं मिल रही तो इलायची का एक छोटा सा उपाय जरूर करें। अगर आप चाहते हैं पढ़ लिख कर आप खूब सफलता पाएं तो छोटी इलायची और मिश्री ले ले। छोटी इलायची से दो दाने निकाल लें और साथ में मिश्री को लेकर किसी पीपल के नीचे रख दे। वैसे ये उपाय किसी भी दिन आप कर सकते हैं, लेकिन शुक्रवार का दिन हो तो सोने पे सुहागा। उस पीपल के सामने अपनी कामयाबी के लिए प्रार्थना करें। फिर वापस आते वक्त पीछे मुड़कर ना देखें। इस उपाय से निश्चित तौर पर नौकरी या शिक्षा में आ रही बाधाएं समाप्त हो जाती है। बहुत मेहनत करने के बाद कईयों को उचित सफलता नहीं मिल पाती है। मौके हाथ से निकल जाते हैं, हरदम आर्थिक चिंताएं घेरे रहती है। तो ऐसे में किसी मंगलवार को हनुमान जी के सामने सरसों के तेल का दीपक जलाए। उस दिए में दो लौंग डाल दें। साथ ही हनुमान चालीसा का पाठ करें। हनुमान जी को अपनी समस्या बताएं। समस्या से मुक्ति की प्रार्थना करें। फिर कार्य क्षेत्र में पूर्ण विश्वास के साथ मन लगाकर मेहनत करें। आपको सफलता अवश्य मिलेगी। शादी विवाह में अगर दिक्कतें आ रही हो तो शीघ्र विवाह के लिए यह एक सरल लेकिन असरदार उपाय कर लें। किसी भी शुक्रवार के दिन दो हरी इलायची, सफेद मिठाई, मिठाई ना हो तो मिश्री और एक घी का दीपक लेकर किसी पवित्र बहती नदी या तालाब पर चले जाएं। वहां किनारे पर किसी बड़े पत्ते या दोने पर इलायची और मिठाई रख दें।
साथ में घी का दीपक जलाकर रख दें। फिर बहते हुए जल में उस दोने या पत्ते को बहा दें। ऐसा करने से आपका शुक्र का असर बेहतर होकर आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी। आर्थिक समस्याएं अगर चरम पर पहुंच गई हो, बेबस असहाय महसूस करने लगे हो तो ऐसी स्थिति में किसी हिजड़े को कुछ सिक्के और हरी इलायची दान में दे दे। हमेशा हरी इलायची अपने साथ रखें और जब भी ऐसा मौका मिले किसी तृतीय पंथी को ये दें। ये आपके ऊपर आई बला की तीव्रता कम करने में मदद करता है। अगर पति पत्नी के रिश्ते में खटास आ गई है, आपसी लगाव कम हो गया हो तो शुक्रवार के दिन कृष्ण भगवान का स्मरण करते हुए तीन इलायची अपने शरीर से स्पर्श करा के किसी वस्त्र या रुमाल में बांधकर पूरे दिन अपने पास रखें। फिर शनिवार की सुबह उन इलायचियों को पीस के किसी खाने की चीज में मिलाकर अपने जीवन साथी को खिला दें। ऐसा आप लगातार तीन शुक्रवार तक करें। ये उपाय स्त्री या पुरुष कोई भी कर सकता है। धीरे धीरे दूरियां खत्म होने लगेंगी। अगर आप सुंदर सुशील पत्नी चाहते हैं तो ये एक छोटा सा उपाय जरूर कीजिएगा। किसी गुरुवार के दिन हरी इलायची को पीले कपड़े में बांधकर किसी गरीब को दे या फिर इसे किसी पास के मंदिर में रखा है। कई बार नौकरी में आपकी मेहनत, लगन सबको नजरअंदाज किया जाता है। काबिलियत के अनुरूप ना तो पदोन्नति मिलती है, ना ही आमदनी में वृद्धि होती है। आप निराश हो जाते हैं। ऐसी खराब स्थिति से उबरने के लिए आप यह उपाय कर सकते हैं। रात में सोने से पहले हरे रंग के कपड़े में हरी इलायची को बांधकर तकिए के नीचे रखकर सो जाएं। अगले दिन सुबह उस इलायची को किसी बाहरी व्यक्ति को खिला दें। उन्नति में आ रही सभी अड़चनें दूर हो जाएंगी। जब भी किसी महत्वपूर्ण कार्य से आप बाहर जाएं, तब अपने दाहिने हाथ में तीन इलायची ले ले, फिर मां लक्ष्मी के बीच मंत्र श्री का उच्चारण करके एक इलायची खा ले। बाकी की इलायची पॉकेट में रख के बाद में खाइए। आपको उस कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी। शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी की पूजा जरूर करें। पूजा के वक्त लाल वस्त्र में हरी इलायची और लौंग रखकर मां को अर्पित कर दें। बाद में उसकी पोटली बनाकर तिजोरी में रख दें। धन की कभी कमी नहीं होगी। कहते हैं इलायची की खुशबू लक्ष्मी को आकर्षित करती है। इससे धन के आगमन में निरंतरता बनी रहती है। तो इलायची और धन का काफी गहरा परस्पर संबंध है। कहते हैं दिन का पहला आहार इलायची होना चाहिए, यानी सुबह सबसे पहले कोई इलायची युक्त चीज या फिर सिर्फ इलायची के एक दो दाने ही क्यों ना हो जरूर खाएं, या फिर सुबह आप चाय कॉफी लेते हैं तो एक इलायची का दाना उसमें डाल दें और फिर उसका सेवन करें। आपका पूरा दिन शुभ के साथ गुजरता है। आशा करते हैं लौंग इलायची से जुड़ी ये जानकारी आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार शुक्रवार के दिन सुबह गाय को रोटी खिलानी चाहिए, इससे मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और आप पर उनकी कृपा हमेशा बनी रहेगी। जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर दबाइएगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।